कलर्स टीवी का शो उडारिया अपने ट्विस्ट एंटरंस की वजह से फैंस के बिलों में बस गया है अभी तक के एपिसोड में आपने देखा कि किस तरह जैसमेन नई कार खरीती है और उसके बाद अमरीक को सौकी स्पीड से उपर उस कार को ड्राइफ करने के लिए कहती है लेकिन ड्राइफ करने की वजह से एक ट्रक से इन सब का एक्सिडेंट हो जाता है जी हाँ इस तरह जैसमीन का प्लाइन खुद पर भारी पड़ जाता है क्योंकि एक्सिडेंट होने के बाद तेजो, फते, अमरीक और जैसमीन चारों को बुरी तरह चोट लग जाती है और चारों ही खून में लटपध हो जाते हैं वहीं देखने कले मिलेगा आज खैपिसूड में कि फते, तेजो और अमरीक को होश आ जाएगा और ये तीनों ठीक हो जाएंगे, लेकिन जैसमीन अभी भी बिहोश रहेंगी जिसके बाद डॉक्टर्स उनकी हालत को काफी जादा सीरियस बताएंगे जिस बात को सुन कर सबके होश उड़ जाएंगे और अमरीक को ऐसा लगेगा कि एक और मोत अमरीक के हाथ से हुई है जिस वजह से अब वो और ज़्यादा फस्ते नज़र आएंगे ऐसा अमरीक का सोचना होगा वेला भी देखना काफी जादा इंट्रस्टिंग होगा कि क्या जैसमीन अब इन सब के साथ अच्छा बरताफ करेंगी ये देख कर कि इन सब ने उनकी जाँ बचाई है ज्या फिर फिर से जैसमीन अपने नेगिटव करदार को कायम रखेंगी और इन सब अपडेट्स के साथ जूड़े रहने के लिए देखते रहे ये यूनियूस और हमारे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना